दार्जलिंग एक ऐसा सहर जो अपनी खूपसूरती की वज़े से वहां मोजूद चाय के बागानों की वज़े से दार्जलिंग में चलने वाली टॉय ट्रेन की वज़ा से पूरी दुनिया को अपनी और आकरशित करता है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दार्जलिंग टूर के बारे में फुल इंफोर्मेशन देने जा रहा हूँ कैसे आप दार्जलिंग जा सकते हैं? क्या है दार्जलिंग गोमने का सही, आसान और सस्ता तरीका? जानने के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखेगा और ऐसी ही entertaining और informative वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को कीजिएगा subscribe साथ में बल आइकन दबाने के बाद all notification पर भी click जरूर करें वीडियो अच्छी लगे तो like, share और subscribe भी जरूर कीजिएगा क्योंकि आपके एक like, subscribe से मुझे motivation मिलता है कि मैं ऐसे ही आपके लिए informative वीडियो बनाता रहूँ तो please like और चैनल को subscribe जरूर करें तो चलिए आज घूमते हैं दार्ज लेगे तो सबसे पहले बात करते हैं कि दार्ज लिंग कैसे पहुचा जाए अगर आप by flight आना चाहते हैं तो nearest airport है बागडोगरा में बागडोगरा से दार्ज लिंग के बीच की दूरी करीब 70 किलोमेटर है आप चाहे तो यहां से प्राइवेट टैक्सी के थूरू जा सकते हैं जो 3,000 रुपे चार्ज लेते हैं आप चाहे तो शेड टैक्सी से भी दार्ज लिंग तक पहुच सकते हैं 400 से 500 रुपे आपको पे करने पड़ेंगे अगर आप बागडोगरा एरपोर्ट से बाई बस डार्ज लिंग जाना चाहते हैं तो आपको 12 किलोमेटर दूर सिली गुडी आना पड़ेगा सिली गुडी से आपको लगातार बस इसकी फैसिलेटी मिल जाएगी जिनमें टिकेट बनता है मातर 100 रुपे का अगर आप बाई ट्रेन आना चाहते हैं तो नियरस्ट रेलवे स्टेशन है न्यूजल पाई गुडी में न्यूजल पाई गुडी से दार्जली के बीच का डिस्टेंस करीब 70-72 किलोमेटर है पहले बात करते हैं कि न्यूजल पाई गुडी कैसे पहुचे जाए बात अगर दिल्ली की करें तो दिल्ली से बहुत सारी ट्रेन न्यूजल पाई गुडी तक जाती हैं जिन में सेकंड सिटिंग से फस्ट क्लास एसी तक की कैबिन मौजूद है सेकंड सिटिंग में 400 रुपे का टिकेट बनता है आप आसानी से दिल्ली से न्यूजल पाई गुडी पहुच सकते हैं इसके अलाबा न्यूजल पाई गुडी रेलवे स्टेशन देश के सभी बड़े-बड़े सहरों से डारेक्ट रेल मार्क से जुड़ा हुआ है न्यूजल पाइकुडी से दारजलिंग जाने के भी कई अलग अलग तरीके हैं अगर आप महा की टॉय ट्रेन को एंज्योय करना चाहते हैं तो न्यूजल पाइकुडी रेलवे स्टेजन से दारजलिंग तक टॉय ट्रेन भी चलती है ट्रेन का टाइमिंग है सुबह 10 बजे जो सामको 5 बजकर 5 मिनट पर आपको दारजलिंग ड्रॉप करेंगे टिकेट का प्राइज 1st क्लास में 1420 रुपे वहीं AC चीयर कार में 1700 रुपे का टिकेट बनता है लेकिन टाइम लगता है करीब 7 गंटे तो ऐसे में टोय ट्रेन को इंजोय करने का एक और दूसरा तरीका भी है वो मैं इस वीडियो में आपको आगे बताऊंगा तो अभी वीडियो से जुड़े रही है इसके लाब आप न्यूजल पाइकड़ू से आप बाई से टैक्सी भी जा सकते हैं 200-300 रुपे मातर आपको देना पड़ेगा और आप 2-5 गंटे में न्यूजल पाइकड़ू से दार्जलिंग पहुच जाएंगे बाई बस भी आप न्यूजल पाइकड़ू से दार्जलिंग तक जा सकते हैं बाई बस अगर आप दार्जलिंग तक जाना चाहते हैं तो दिल्ली के अगर मैं बात करो तो डिरेक्ट बस आपको मिलना बेहत मुश्किल हो जाएगा और दिल्ली से दार्जलिंग के बीच की दूरी करीब 1517 किलोमेटर है जो अपने आप में बहुत जाता है तो ऐसे में मैं रिकमेंट नहीं करूँगा कि आप दिल्ली से दार्जलिंग तक बाइबस जाए बट अगर आप वेस्ट बंगाल, मेगाले, बिहार या आसपास किसी द दार्जलिंग पोहुचने की अब बात करते हैं कि आने के बाद इस्टे कहां करें कौन सी जगाह स्ट नहीं कोंसी चुल रूपे बहुत सारे 12,000 या 15,000 तक जा सकती है अगर आप कैम्प में स्टे करना चाहते हैं तो मेन सिटी से कुछ दूरी पर कैम्प की फैसिलेटी भी अवेलबल है आप चाहिए तो ऑल्लाइन बुक कर सकते हैं पर हैड पर नाइट एक हजार रुपे लिया जाता है जिसमें फूड इंक्लूड रह क्या क्या करें कहा कहा गूमने जाएं क्या है बेस्ट तरीका साइट सीं का तो चलिए उस बारे में भी डिसकस कर लेते हैं डारज रिंग में लोकल साइट सीं अगर आप करना चाहते हैं तो आप चाहे तो वहां पर package बुक कर सकते हैं तूर एंट रैवल के तुरू जो 7 से 8 सायट सिंग कराते हैं और 1,200 रूपे चार्ज लेते हैं । यह सारे साइट सींग 14 собой मेटर के दायरे में होते हैं अब चाहे तो तूर अण ट्रैवल ओफिस के गुरादे के दूर वुक करने के बाद भी इन सायट सिंग कर सकते हैं और रेंट है यह नेगेशियर किया जा सकता है जो 800-1000 तक हो जाता है आप चाहें तो शेयर टैक्सी के थूरू भी इन सभी साइट्स को कवर कर सकते हैं बहुत ज्यादा खर्चा इन में नहीं आता है दस रुपे 20 रुपे मात्रे टिकेट बनता है और आप सभी एक एक साइट को शेयर टैक्सी के थूरू भी कर सकते हैं सबसे सस्ता तरीका यहीं है आप चाहें तो इन सभी साइट को आस-पास मोजूद साइट को पैदल भी कर सकते हैं जैसे आप हैपी वैली तक पैदल जा सकत हैं और दाजलिंग के बहुत खूबसूरत नजारों का लुटव उठा सकते हैं मैं बात कर रहा था दाजलिंग ट्रेन की अगर आप न्यूजल पाइकुड़ी से दाजलिंग तक बाइट ट्रेन नहीं आये हैं और इसके बाद भी आप ट्रेन को एंज्वय करना चाहते हैं तो दाजलिंग में कुछ जोए ट्रेन चलती हैं जो दाजलिंग से गूम तक जाती हैं यह सफर आठ किलोमेटर का रहता है यहां पर आप चाहे तो इसको एंज्वय कर सकते हैं और ट्रेन में लुट्व उठा सकते हैं यह दो अलग-अलग के ट्रेन चलती हैं एक डीजल एं 10-minute का सफर रहता है जिसमें जाना और वापिस आने सारा इंक्लूड रहता है अप एंड डाउन डोनो जर्नी रहती हैं 10-minute का एक स्टॉपेज होता है अब दार्जलिंग की सुन्द और खूपसूरत वादियों में ट्वय ट्रेन को इस तरह से भी इंज्वय कर सकते हैं लेक भी जाती है वहां रुकती भी है 10-15 मिट आप घूम सकते हैं वापस इस ट्रेन में बैठ सकते हैं और घूम जाने के बाद वह रिटर्न डार्जलिंग आती है यह पैकेज 1,500 रुपे का रहता है इसके लावा आप डार्जलिंग में रोपवे को भी इंज्वय कर सकते हैं र अगर आप प्राइवेट रुपे लेना चाहते है यानि पूरा कैबिन भी बुक कर सकते हैं इसकी टाइम डुरेशन रहती है करी 20 मिनट यह राउंट ट्रिप जर्नी होती है 200 रुपे में आप जाएंगे भी और वापस भी आएंगे और एंड पोइंट पर पहुचने के बा तोसलों आप सकते हैं फ्तूटल पत्स केबिन पूरे रोपे में चलते रहते हैं ये खुब्स 되지 अब या स्याशार पी से डाज्वरस्ता आप प्छॉवरसता आ सकते हैं यहां आप कुछ अच्छा समय पिता सकते हैं कुछ पीशफुल समय आपको यहां पिताने का मौकर मिले सकते हैं जो बहुत खुबसूरत है बहुत सारी शॉपिंग आप माल रोट से कर सकते हैं इसके लावा एक मंदिर है महाकाल धाम आप चाहें तो वहाँ जा सकते हैं पंदरे मिनिट का ट्रैक आपको करना होगा पहाड़ों पर और आप महाकाल टेंपल तक पहुच जाएंगे इ इसके लावा नेक्स डे आप कुछ दूर के जादा दिस्टेंस पर उन पॉइंट को भी कवर कर सकते हैं जैसे रॉक गार्डन इसके दूरी तार्जलिंग से 10 किलोमेटर है इसके लिए आप महां के लोकल साइट्स को कवर करने वाले टूर एंड ट्रेवल ऑफिस से कॉंटे सब्सक्राइब के लिए स्नो लवर के लिए बैस्ट है नवंबर से फेब तक कभी भी आ सकते हैं परवरी के बाद पूरे साल आप कभी भी आईए यहां का एक्स्पिस आपका बेहत कुपसूरत रहेगा साल के किसी भी मन्थ में आप आईए गरम कपड़े साथ जरूर लेकर हैं सभी को आप कवर कर सकते हैं दो दिन का स्टे आप कर सकते हैं दो नात के स्टे में आप पूरे दार्जलिंग को आसानी से कवर कर पाएंगे दो रात सुफिसेंट है दार्जलिंग को घूमने के लिए बात बजट की कर लेते हैं बजट भी बहुत ज्यादा कि भूमने की करें तो वहां पर आपका खर्चा सिर्फ होटेल में होता है जो 500 600 700 रुपे तक आसानी से मिल जाते हैं इसके लावा फूड पर भी बहुँ जाता है वहां पर खर्च नहीं करने पड़ेगा नॉर्मल रेट्स में सभी तरह का खाना आपको आसानी से मिल जाएगा और साइट सीन के लिए मैंने बता दिया अगर आप दो दिन साइट सीन करते हैं तो 1000 से 1200 रुपे एक डेका हो जाता है तो करीब 5 से 6000 में आप आसानी से पूरे दाजलिंग को घूम सकते हैं अब अगर आप गुरूप में आते हैं तो यह और भी सस्ता पड़ सकता है क्योंकि एक दूसरे के साथ आप शेयर करके भी काफी चीज़े कवर कर सकते हैं बट अगर आप पूरी जर्दी को शेयर टैक्सी शेयर बसे इन सब से करना चाहते है तो और भी ज्यादा कम बजट में आप इस ट्रिप को इंजॉय कर पाएंगे तो यह थी दाजलिंग की वीडियो कै के लिए हमेशा बनाते रहेंगे बहुत बहुत